Bollywood के एक्शन फिल्मों के बादशाह और ढाई किलो के मुक्के वाला हाथ रखने वाले एक्टर sunny deol का फिल्मी करियर भले ही बहुत उतार चढ़ाव भरा रहा हो, लेकिन उन्होंने बॉक्स ऑफिस पर कुछ ऐसी फिल्में दी हैं जो आज भी लोगों के बीच मशहूर है। sunny deol का नाम आज भी Bollywood के दिग्गज अभिनेताओं की लिस्ट में शुमार है। अपने दमदार अभिनय के दम पर उन्होंने दुनिया भर में अपनी गजब की पहचान बनाई है। आज हम आपको sunny deol की उन पाँच फिल्मों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने sunny के कैरियर में चार चांद लगा दिए थे। देखा जाए तो sunny की बाकी मूवीज पर अकेली ये पाँच फिल्में भारी पड़ी है। इनमें से दो तो केवल उन्नीस सौ छियानवे में ही रिलीज हुई थी और ये दो मूवीज उस साल की दस सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो गई थी। sunny deol की इन पाँच फिल्मों ने Bollywood के बाकी एक्टर्स के छक्के छुड़ा दिए थे। आज sunny का जो भी स्टारडम है उनमें इन फिल्मों का बहुत ही बड़ा रोल है। लोग आज भी इन मूवीज को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं और इन सभी मूवीज में sunny ने पूरी तरह ये साबित करके दिखा दिया था कि वो भी किसी से कम नहीं है। तो चलिए जानते हैं कि वो पांच फिल्म कौन सी थी। इन फाइव मूवीज में पांचवें नंबर की movie है 1990 में रिलीज हुई घायल फिल्म, जिसको राजकुमार संतोषी ने डायरेक्ट किया था। sunny deol, मीनाक्षी शेषाद्री, राज बब्बर, मौसमी चैटर्जी, ओम पुरी और अमरीश पुरी जैसे कलाकारों से सजी ये movie आज भी अपने जमाने की बेहतरीन एक्शन मूवीज में से एक मानी जाती है और यही से sunny के कैरियर का टर्निंग पॉइंट स्टार्ट हो गया था। उसके बाद फोर्थ नंबर पे 1993 में ही रिलीज हुई movie damini थी। इसको भी राजकुमार संतोषी ने ही डायरेक्ट किया था, जिसमें sunny deol, ऋषि कपूर, मीनाक्षी शेषाद्री, अमरीश पुरी और ओमपुरी ने अभिनय किया था। हालांकि ये एक एक्ट्रेस बेस्ड फिल्म थी जिसमें मीनाक्षी शेषाद्री ने अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया था। इस movie में sunny का रोल थोड़ा शॉर्ट जरूर था मगर बहुत ही पावरफुल था। इस फिल्म में बहुत कम एक्शन करके भी sunny ने ये साबित कर दिया था कि सिर्फ मुक्के या घूंसे ही नहीं बल्कि वो अपने डायलॉग से भी विलियन को चारों खाने चिट कर सकते हैं। इस movie के डायलॉग तारीख पर तारीख, ढाई किलो का हथौड़ा और उठा उठा के पटकूंगा आज भी वर्ल्ड वाइड फेमस है। फिर तीसरे नंबर पे थी 1996 में रिलीज हुई sunny की movie घातक। यह एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जो राजकुमार संतोषी द्वारा निर्देशित थी, जिसमें sunny deol, मीनाक्षी शेषाद्री, अमरीश पुरी, डैनी और ओम पुरी ने अभिनय किया था। इसमें भी sunny deol ने ये प्रूव कर दिखाया था कि वो Bollywood के रियल एक्शन स्टार है और ये movie भी sunny के Bollywood कैरियर के लिए मील का पत्थर साबित हुई थी। इस movie के भी डायलॉग बहुत फेमस हुए थे, खासकर ये मजदूर का हाथ है जैसे डायलॉग आज भी लोगों को एक्साइटेड करते हैं। यह साल उन्नीस की दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। विकिपीडिया के आंकड़ों के अनुसार इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल 32 करोड़ रुपए की कमाई करने में सफलता हासिल की थी। उसके बाद सेकंड नंबर पे आएगी sunny की फिल्म jeet. ये movie भी 1996 में ही रिलीज हुई थी। sunny deol की यह फिल्म साल उन्नीस सौ छियानवे की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। ये एक रोमांटिक ऐक्शन फिल्म है जो राज कंवर द्वारा लिखित और निर्देशित थी और नाडियाडवाला ग्रैंडसन एंटरटेनमेंट के तहत साजिद नाडियाडवाला के द्वारा बनाई गई थी। इस फिल्म में sunny deol के साथ सलमान खान, करिश्मा कपूर, अमरीश पुरी और तब्बू मुख्य भूमिकाओं में थी। 23 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को रिलीज हुई jeet ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कुल 30.5 करोड़ रुपए की कमाई करने में सफलता हासिल की थी। इस movie में नदीम श्रवण ने म्यूजिक दिया था। आज भी इस movie में sunny deol का दमदार एक्शन और इसके सॉन्ग्स लोगों को गुदगुदाते हैं। उसके बाद इस सीरीज में जो movie फर्स्ट नंबर पे आएगी वो है sunny deol की 2001 में रिलीज हुई movie gadar एक प्रेम कथा। इस movie की सक्सेस ने तो पूरे Bollywood को हिला कर रख दिया था। तब से लेकर अभी तक बच्चे बच्चे की जुबान पर ये movie चढ़ी हुई है। और सिर्फ ये ही नहीं बल्कि अभी 2023 में रिलीज हुई इस movie के सेकंड पार्ट gadar 2 ने भी एक बार फिर से सिर्फ sunny deol ही नहीं बल्कि पूरे देओल परिवार की ही Bollywood में धाक जमा दी। gadar 1 और 2 दोनों ही movie को अनिल शर्मा ने डायरेक्ट किया था। इसमें sunny deol, अमीषा पटेल, अमरीश पुरी, उत्कर्ष शर्मा जैसे एक्टर्स ने काम किया था। gadar 1 movie ने वर्ल्ड वाइड ऑलमोस्ट 133 करोड़ का बिजनेस करके पूरे Bollywood film industry में तहलका मचा दिया था और इसके पार्ट 2 ने तो वर्ल्ड वाइड 691.8 करोड़ का बिजनेस किया है। sunny deol की इस movie के तो क्या ही कहने, इसको उनके कैरियर की गेम चेंजर movie में से एक माना जाता है। आपको यह खबर कैसी लगी, हो सके तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Bollywood की इसी टाइप की मसालेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।